Hello students, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है textile 2020। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ गारमेंट कंस्ट्रक्शन का एक टॉपिक जिसका नाम है seam and types of seam. इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि सीम क्या होती है, उसे यूज़ करने के ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं और सीम कितने टाइप्स की होती है। उन टाइप्स को हम एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सीम की। सीम क्या होती है? Seam is a combination of joints to make a line for joining two ply of fabric. Fabric की टू प्लाईज को जोड़ने के लिए जब हम स्टिचेस का कॉम्बिनेशन यूज करते हैं और एक लाइन बनाते हैं, उसे सीम कहा जाता है। फैब्रिक के ऊपर जब दो प्लाई दी जाती है हमें, दो लेयर्स हैं फैब्रिक की, उनको जोड़ने के लिए हम एक लाइन में स्टिचेस प्रोड्यूस करते हैं। ये मान लीजिए फैब्रिक है, इसके नीचे दूसरा फैब्रिक है, तो जब हम एक स्टिचेस की लाइन प्रोड्यूस करते हैं या अलग अलग तरह के स्टिचेस का कॉम्बिनेशन करके जब हम उन दो प्लाई को जोड़ते हैं, ज्वाइन करते हैं, तब जो प्रोड्यूस होता है उसे सीम कहा जाता है। जो हमारे जो भी गारमेंट है उसके टॉप पार्ट पे दिखाई देती है। जैसे ये स्टिचिंग की हुई है तो यहाँ पर जो टॉप पार्ट में दिखाई दे रही है, यहाँ पर जो दिखाई दे रही है, उसे सीम कहते हैं। सीम बेसिकली कई तरह की हो सकती है, लेकिन ब्रॉडली सीम को 8 क्लासेस में डिवाइड किया गया है। स्टिचेस की 8 क्लास डिफाइन की गई हैं, जिसमें हर एक सीम को अलग अलग तरीके से, कई डिफरेंट तरीके से प्रोड्यूस किया जा सकता है। तो सबसे पहले है class 1 superimposed seam, class 2 lapped seam, class 3 bound seam, class 4 flat seam, class 5 decorative seam, class 6 edge neatening, class 7 attaching of separate items and class 8 single ply construction seam. तो ये 8 तरह की सीम डिवाइड की गई हैं 8 क्लासेस के अंदर, जिन्हें हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं superimposed seam की। सुपर इम्पोज्ड जिसके अंदर हम दो फैब्रिक लेयर्स को एक के ऊपर सुपर इम्पोज करके स्टिचिंग करते हैं, उस सीम को superimposed seam कहा जाता है। तो इसको हम डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे ही मान लीजिए ये एक फैब्रिक लेयर है और इसके नीचे ये दूसरी फैब्रिक लेयर है।
तो ये सुपर इम्पोज सीम तीन तरीके से हम बना सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। सबसे पहले डायग्राम में दिखाया गया है कि एक टॉप लेयर है, ये टॉप लेयर है और इसके नीचे बॉटम लेयर है। दोनों लेयर को सिंगल स्टिच की हेल्प से जब हम सुपर इम्पोज एक दूसरे के ऊपर रख के जब हम सीम इसके साथ अटैच करते हैं तो इस टाइप की सीम प्रोड्यूस होती है। इसको इस डायग्राम से एक्सप्लेन किया गया। ये लेयर को शो कर रहा है, ये वाला part, top part, bottom part fabric layer को शो कर रहा है और ये शो कर रहा है स्टिच को, कि इन दोनों को कंबाइन करने के लिए जो स्टिच यूज की गई है उसको ये शो कर रहा है। अब दूसरे डायग्राम में देखिए, इसमें भी एक के ऊपर दूसरी लेयर सुपर इम्पोज है। इसके अंदर ये जो टॉप लेयर है इसके एजेस को पहले से ही स्टिच किया हुआ है, बॉटम लेयर के एजेस को अलग से स्टिच किया हुआ है। उसके बाद इन दोनों को एक साथ ज्वाइन किया गया है इस सीम की हेल्प से। तो इसको इस डायग्राम में जो ये सीम है, जो मेन सीम है उसको बड़ी लाइन से शो किया गया है और जो ये छोटी सीम है इनको स्मॉल लाइन से, क्योंकि दोनों में अलग अलग स्टिचिंग की हुई है इसलिए दोनों को अलग अलग छोटी लाइन से शो किया गया है। अब तीसरे डायग्राम में दो लेयर्स हैं, दोनों को एक साथ स्टिच किया हुआ है कॉर्नर पे से, एजिस पे से। उसके बाद ये सीम से इन दोनों फैब्रिक को ज्वाइन किया गया है। तो हमने जो मेन सीम है उसको बड़ी लाइन से शो किया है और जो एक कंबाइंड सीम है दोनों के लिए इसको छोटी लाइन से शो किया है। तो इस सीम के अंदर हम बेसिकली दो फैब्रिक्स को या दो से ज्यादा फैब्रिक्स को एक साथ ज्वाइन करते हैं by using different types of seam, superimpose seam. इसको करने के लिए हम लॉक स्टिच मशीन या ओवरलॉक मशीन यूज करते हैं और इसका यूज मोस्टली अपैरल्स में, स्पोर्ट्स वियर में और दूसरे गारमेंट्स के अंदर इस सीम का यूज किया जाता है। अब बात करते हैं सेकंड सीम की, जो है lapped seam. तो lapped seam के अंदर हम दो फैब्रिक्स की ओवरलैपिंग करते हैं। जैसे सुपर इम्पोज सीम में हमने दोनों फैब्रिक्स को एक के ऊपर एक रख के, इक्वल रख के हमने स्टिचिंग की थी, लेकिन इसमें हम एक फैब्रिक को दूसरे फैब्रिक से थोड़ा दूर रख के जब हम दो फैब्रिक पीसेस को ज्वाइन करते हैं उस केस में, तो यहाँ पर एक फैब्रिक की टॉप लेयर ये है और फैब्रिक की बॉटम लेयर ये है, थोड़ा इनके अंदर डिस्टेंस है।
जैसे कि सुपर इम्पोज सीम में दोनों फैब्रिक बिल्कुल इक्वल थे, इसमें ये ऐसे हैं, ये फैब्रिक यहाँ पर है, दूसरा फैब्रिक यहाँ पे है, इन दोनों के इस पॉइंट पर हम इनको सीम से ज्वाइन करते हैं, इसलिए इसे lapped seam बोला जाता है। Two or more pieces of fabric are overlapped, दो या दो से ज्यादा फैब्रिक्स को हमने ओवरलैप किया है। ये सिंपल मेथड है लैप सीम को प्रोड्यूस करने का, जिसमें एक फैब्रिक ऊपर है एक नीचे है, <clears throat> जैसे कि इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है। टॉप फैब्रिक, बॉटम फैब्रिक और बीच में जो लाइन दिखा रही है ये सीम को शो कर रही है। दूसरा तरीका लैप सीम को बनाने का ये है कि हमने एक फैब्रिक को लिया, उसको फोल्ड किया, उसके अंदर दूसरा फैब्रिक डाल के उसको ऐसे फोल्ड किया, फिर हमने उसको स्टिचिंग कर दी। सबसे पहले हमने फैब्रिक लिया, इसको फोल्ड किया, इसके अंदर दूसरा फैब्रिक ऐसे, जैसे ये दिखाई दे रहा है आपको, पहला फैब्रिक ये है ऐसे और दूसरा फैब्रिक इसके अंदर है, और ऊपर से हमने इस पॉइंट से हमने इसको स्टिचिंग कर दी है, सीम प्रोवाइड कर दी है। तो ये एक सीम यहाँ पर है, दूसरी सीम यहाँ पे है, बीच में ये फैब्रिक आ गया, तो इसको हमने इस डायग्राम से शो किया। तो इसको बोलते हैं lapped seam. इसको करने के लिए हमें 2 नीडल चेन स्टिच मशीन की जरूरत पड़ती है, दो नीडल जिसके अंदर हों ताकि ये दोनों नीडल एक साथ सीम प्रोड्यूस कर सके। इसका यूज मेनली डेनिम जीन्स के लिए, डेनिम शर्ट्स के लिए यूज किया जाता है लैप सीम को। और इसकी स्ट्रेंथ बहुत ही अच्छी होती है because इसके अंदर एक तो फैब्रिक इसके अंदर फोल्ड हो जाता है, दूसरा जो हम स्टिच यूज कर रहे हैं वो दो नीडल से यूज कर रहे हैं तो उससे और भी ज्यादा स्ट्रेंथ मिलती है फैब्रिक को। तो इसे बोलते हैं lapped seam. अब बात करते हैं नेक्स्ट सीम की, जो है क्लास 3 bound seam. तो bound seam के अंदर हम क्या करते हैं, एक फैब्रिक के रॉ एजेस को, जो फिनिश्ड नहीं होते एजेस फैब्रिक के, उनको दूसरे फैब्रिक के साथ कवर करके उसके अंदर फोल्ड करके हम bound seam को प्रोड्यूस करते हैं। इसको हम डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए ये एक फैब्रिक है, इसके एजेस शार्प नहीं है, इसको हमने दूसरे फैब्रिक के साथ कवर कर दिया और यहां पर हमने इसके अंदर सीम डाल दी। इसको ऐसे देखिए डायग्राम में, तो ये bound seam का डायग्राम है। अब इसके अंदर हमने क्या किया, ये एक फैब्रिक लेयर ली, इसको कवर कर दिया दूसरी फैब्रिक लेयर से, और कवर करने के बाद यहाँ पे हमने इसके अंदर सीम इंट्रोड्यूस कर दी।
इसको इस डायग्राम में भी देखा जा सकता है, बाहर से कवर किया हुआ है, अंदर से एक फैब्रिक इंसर्ट किया और सीम डाल दी। अब इस फैब्रिक के जो रॉ एजेस हैं, रफ एजेस हैं जो इस फैब्रिक के, वो ये वाला फैब्रिक कवर कर लेता है। दूसरे केस में अगर जो कवरिंग फैब्रिक है उसके एजेस भी रफ हैं और जो अंदर वाला फैब्रिक है उसके भी रफ हैं, तो हम उसको ऐसे कवर कर सकते हैं कि ये फैब्रिक हमने डाल दिया, इसके एजेस रफ हैं यहाँ से, दूसरा फैब्रिक जो कवर कर रहा है उसके एजेस को हमने अंदर फोल्ड कर दिया। जैसे ये फैब्रिक है, एक लेयर फैब्रिक की ये है, इसको ऊपर से कवर करने के लिए हमने ऐसे फोल्ड करके इसके एजेस को भी फोल्ड कर दिया यहाँ पे, और उसके बाद हमने सीम इंट्रोड्यूस कर दी। तो जब हम ऐसा करते हैं, एक फैब्रिक के अंदर दूसरे फैब्रिक को कवर करते हैं, तो उस टाइप की सीम को बोला जाता है bound seam. इसका यूज मेनली टी शर्ट की जो नेक लाइन है उसको फिनिश करने के लिए, और जो शर्ट के पीछे जो योक होता है उसको कवर करने, उसको फिनिश करने के लिए, और किसी भी गारमेंट के एजेस को फिनिश करने के लिए इस सीम का यूज किया जाता है। तो ये है क्लास 3 bound seam. इसके बाद next class 4 flat seam. Flat seam का यूज हम निटेड गारमेंट्स में बहुत ज्यादा करते हैं और उस पार्ट में करते हैं जहां पर फैब्रिक के दो एजेस जो कि फिनिश्ड हैं साइड बाय साइड ज्वाइन करते हैं। तो इसके लिए हम सिंपल स्टिचिंग पॉइंट्स भी यूज कर सकते हैं। सिंपली उसको जोड़ने के लिए दो अलग अलग लेयर्स हैं, उनको साइड बाय साइड हमने मिलाया और उनको सिंपल स्टिचिंग पॉइंट से हमने ज्वाइन कर दिया, तो उसको बोलते हैं flat seam. एक दूसरा तरीका है flat seam को डालने का, इसके अंदर भी दो फैब्रिक एजेस को साइड बाय साइड रखा जाता है और जो सीम हम इंट्रोड्यूस करते हैं वो जिगजैग फॉर्म में होती है। ऐसे जिगजैग फॉर्म में हम सीम को इंट्रोड्यूस करते हैं, तो इसे एक डेकोरेटिव वे के अंदर हम प्रोड्यूस कर सकते हैं क्लास 4 flat seam को। इस तरीके से जिगजैग ऑर्डर में अगर हम सीम प्रोड्यूस करते हैं तो ये भी flat seam का एक टाइप है। इसको डेकोरेटिव पर्पस के लिए भी हम यूज कर सकते हैं और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए भी इस सीम का यूज कर सकते हैं, और इसका यूज मोस्टली निट वियर्स के लिए और निटेड गारमेंट्स के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट सीम की, जो है class 5 decorative seam. Decorative seam, जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, जो डेकोरेशन पर्पस के लिए जब हम सीम का यूज करते हैं तो उसे बोलते हैं decorative seam.
तो decorative seam के अंदर एक या एक से ज्यादा सीम लाइंस को एक साथ प्रोड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है। इसके लिए हम मल्टी नीडल स्टिचिंग मशीन का यूज करते हैं और एक साथ हम, जैसे ये हमने एक ही फैब्रिक की लेयर है, इसको फोल्ड किया हुआ है, 3 फोल्ड अंदर इसके अंदर दे रखे हैं और तीनों फोल्ड के ऊपर हमने एक एक सीम दे रखी है। तो एक साथ हमने 3 सीम प्रोड्यूस कर रखी है उसको डेकोरेटिव बनाने के लिए। इसको इस डायग्राम से भी हम समझ सकते हैं कि ये फैब्रिक की लेयर एक फोल्ड, फिर दूसरा फोल्ड, फिर तीसरा फोल्ड, हर एक फोल्ड के ऊपर एक स्टिचिंग लाइन है। तीनों स्टिच एक साथ 3 नीडल मशीन या मल्टी नीडल मशीन से हम प्रोड्यूस करते हैं। दूसरा मेथड ये है कि फैब्रिक की एक लेयर है, उसको हमने फोल्ड करके दूसरी लेयर के साथ ऐसे ज्वाइन कर दिया। यहाँ पर टू नीडल स्टिचिंग मशीन का हमने यूज किया और यहाँ पर स्टिच प्रोड्यूस कर दिया हमने इसके अंदर, इसको डेकोरेटिव बनाने के लिए। तो इस प्रकार से हम क्लास 5 decorative सीम यूज करते हैं। इसका यूज मेनली लेडीज वियर और पैंट्स में किया जाता है, बॉटम पार्ट में डेकोरेशन प्रोवाइड करने के लिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट सीम की, जो है class 6 edge neatening. Edge neatening का मतलब क्या है कि मोस्टली गारमेंट्स जो भी हम प्रोड्यूस करते हैं फैब्रिक से, उनके एजेस, मोस्टली गारमेंट के एजेस रॉ होते हैं, फिनिश नहीं होते हैं। उनमें चांसेस होता है कि जो किनारे पर जो वार्प और वेफ्ट हैं उनके निकलने के चांसेस रहते हैं फ्रेइंग के कारण, या जैसे जैसे हम उस गारमेंट को यूज करते हैं तो उन धागों के निकलने के चांसेस रहते हैं, गारमेंट जल्दी खराब हो सकता है। तो उस चीज को अवॉइड करने के लिए एज नीटनिंग सीम का यूज किया जाता है। एज नीटनिंग सीम क्या करती है कि जो फैब्रिक के रफ एजेस हैं उनको फिनिश करने का काम करती है। कोई भी गारमेंट है इसको रिप्रेजेंट हम ऐसे करते हैं कि मान लीजिए ये फैब्रिक का एज है और इस पे हमने इसको फोल्ड करके इसको हमने सीम प्रोवाइड कर दी। तो ये एज नीटनिंग सीम का फंक्शन मेनली जो फ्रेइंग है फाइबर्स की, जो यार्न्स की फ्रेइंग के चांसेस हैं उसको रिड्यूस करना होता है, फिनिशिंग प्रोवाइड करना होता है रॉ एजेस को। इसको अलग अलग तरीके से हम यूज कर सकते हैं एज नीटनिंग को। इसको करने के लिए मेनली ओवरलॉक मशीन का यूज किया जाता है और ये 90% फैब्रिक्स के अंदर, गारमेंट्स के अंदर इस सीम का यूज किया जाता है एजेस को फिनिश करने के लिए। दूसरा तरीका, इसको एज नीटिंग को करने का दूसरा तरीका, तो एक तरीका तो ये है कि हम सिंपली हमने एज को फोल्ड किया और उस पर सीम प्रोवाइड कर दी। दूसरा तरीका ये है कि हम उस एज को दूसरे फैब्रिक से कवर करके उसको ओवरलॉक मशीन से सीम प्रोवाइड करते हैं, तो उसे edge neatening बोला जाता है। फैब्रिक के एजेस को फिनिशिंग प्रोवाइड करने के लिए जिस सीम का यूज किया जाता है ओवरलॉक मशीन से, उसे edge neatening सीम कहते हैं। तो ये 6 क्लास हमने पढ़ी। अब बात करते हैं 7th class की। Class 7 attaching separate items. जब हम गारमेंट बनाते हैं उस टाइम पे हम कुछ एक्स्ट्रा आइटम्स को फैब्रिक के साथ या गारमेंट के साथ अटैच करते हैं। जैसे लेस, लेडीज सूट के अंदर लेस को ऐड किया जाता है, साड़ी में लेस को ऐड किया जाता है, टी शर्ट्स के अंदर कुछ डेकोरेटिव पार्ट को अटैच किया जाता है, इलास्टिक को ऐड किया जाता है। तो उन आइटम्स को अटैच करने के लिए जिस सीम का यूज किया जाता है वो क्लास 7 के अंडर आती है। इसका कोई पर्टिकुलर नाम नहीं दिया गया है, सिर्फ अटैचिंग सेपरेट आइटम्स, सेपरेट आइटम्स को अटैच करने के लिए इस सीम का यूज किया जाता है। इस सीम के अंदर हम मेनली जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको साथ में अटैच करते हैं। मान लीजिए ये फैब्रिक का एज है और इसके साथ हमने ये लेस अटैच की है, एक्स्ट्रा लेस। जैसे ये मेरी टी शर्ट है, अगर इस टी शर्ट के इस पार्ट पे यहाँ पर अगर मैं लेस अटैच करना चाहता हूँ तो इस सीम का यूज किया जाता है। यहाँ पर लेस को प्लेस किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पे सीम अप्लाई की जाएगी। सिमिलरली इस तरीके से ये मान लीजिए मेरी टी शर्ट का ये एज है और इसके ऊपर मैंने ये लेस लगा के इसको इसके साथ अटैच कर दिया है। ये कुछ कुछ लैप सीम से मिलती जुलती है, बट इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको दोनों साइड में एक लिमिटेड एरिया के अंदर ही एक्सटेंड किया जाता है। इस एरिया के अंदर थोड़ा लिया जाता है, बाहर के एरिया के अंदर ज्यादा बाहर निकाला जाता है ताकि जो पर्पस है उस एक्स्ट्रा आइटम का वो पूरा हो सके। तो ऐसे हम इस पार्ट को अटैच कर सकते हैं। सिमिलरली अगर हमें ये तरीका हम यूज करते हैं इलास्टिक वगैरह को अटैच करने के लिए, जैसे ये फैब्रिक को हमने फोल्ड कर दिया, उसके ऊपर इलास्टिक को अटैच किया और दोनों को दो सीम की हेल्प से अटैच कर दिया। फैब्रिक की लेयर है, इसको लिया, इसको फोल्ड किया, यहाँ पर इलास्टिक को प्लेस किया, इलास्टिक को प्लेस करने के बाद यहाँ पर सीम को अप्लाई कर दिया। तो ये भी पर्पज को पूरा करती है। इलास्टिक को अटैच करने का पर्पज भी हम इस सीम की हेल्प से कर सकते हैं। एक और तरीका है क्लास 7 को यूज करने का।
अब इस थर्ड मेथड में जो क्लास 7 सीम है, इस मेथड के अंदर हम क्या करते हैं, फैब्रिक को फोल्ड किया। अभी हमने इलास्टिक को ऊपर लगाया था, लेकिन इस पार्ट को हम अंदर भी लगा सकते हैं। जो पार्ट हमने ऊपर लगाया था, जो इलास्टिक हमने ऊपर लगाया था, उसको अंदर डाल के भी हम अटैच कर सकते हैं। उस ऊपर वाले पार्ट को लेस के लिए भी यूज किया जा सकता है। अगर हमें छोटी कोई लेस अटैच करनी है या ब्रेडिंग कोई अटैच करनी है गारमेंट के साथ, तो उसके लिए भी हम उस मेथड को, यहाँ पर जो सेकंड मेथड यूज किया था, और इलास्टिक के लिए हम इस थर्ड मेथड को यूज कर सकते हैं। तो इलास्टिक अगर हमें अटैच करना है गारमेंट के साथ तो हम इसके अंदर यूज कर सकते हैं। तो ये क्लास 7 सीम है जिसे बोलते हैं अटैचिंग ऑफ सेपरेट आइटम्स। उसके बाद लास्ट जो हमारी सीम है वो है क्लास 8 सिंगल प्लाई कंस्ट्रक्शन। तो ये हमारी क्लास 8 सीम है जिसे बोलते हैं सिंगल प्लाई कंस्ट्रक्शन। इसके अंदर हम सिंगल प्लाई फैब्रिक को सीम की हेल्प से गारमेंट के अंदर ज्वाइन करते हैं। इसका यूज मेनली वेस्ट बेल्ट के लिए और लूप बेल्ट के लिए किया जाता है। जो वेस्ट पे हम बेल्ट प्रोड्यूस करते हैं प्लस जो लूप बेल्ट फैब्रिक के अंदर हम डालते हैं गारमेंट के अंदर, उसके लिए इस क्लास की सीम का यूज किया जाता है। इसको करने के 3 तरीके हैं। पहला तरीका है, फैब्रिक लिया हमने, उसको दोनों साइड से फोल्ड किया और उसके ऊपर सीम अप्लाई कर दी। फर्स्ट तरीका, जिसके अंदर फैब्रिक की जो लेयर है उसको दोनों साइड से फोल्ड किया और उसको सीम से ज्वाइन कर दिया। दूसरा तरीका है, फैब्रिक को हमने दोनों साइड से फोल्ड किया, कुछ एरिया अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया और उसके ऊपर स्टिच अप्लाई कर दिया, सीम अप्लाई कर दिया। और थर्ड तरीका है कि हमने फैब्रिक का एक पार्ट दूसरे पार्ट के बिल्कुल इक्वल नहीं किया, जैसा इसमें किया था। हमने एक पार्ट को थोड़ा आगे किया, एक पार्ट को थोड़ा पीछे रखा और सीम अप्लाई करके उसको ज्वाइन कर दिया। तो ये 3 तरीके से हम सिंगल प्लाई कंस्ट्रक्शन सीम को यूज कर सकते हैं, जो कि फाइनल क्लास है सीम के टाइप्स की, क्लास 8। तो इस तरीके से हम अलग अलग सीम को यूज करते हैं, अलग अलग सीम्स का डिफरेंट पर्पजेज के लिए यूज कर सकते हैं। कुछ सीम्स फंक्शनल पर्पज के लिए यूज की जाती हैं, कुछ सीम डेकोरेशन पर्पज के लिए, कुछ फिनिशिंग के लिए, कुछ अदर आइटम्स को ज्वाइन करने के लिए। हर सीम का एक अलग पर्पज है और इनका यूज मोस्टली अपैरल्स में, स्पोर्ट्स वियर में, निटेड गारमेंट्स में, garment industry के अंदर अलग अलग टाइप के जितने भी गारमेंट प्रोड्यूस होते हैं उनके अलग अलग पर्पज के हिसाब से अलग अलग टाइप की सीम को यूज किया जाता है।
I hope आपको ये टाइप्स ऑफ सीम का टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी यदि आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं और इससे रिलेटेड रिटर्न कंटेंट के लिए आप हमारी वेबसाइट textilehelp.org visit कर सकते हैं। उस पर आपको ये सारा कंटेंट रिटर्न में डायग्राम के साथ अवेलेबल है। आप हमारी वेबसाइट को ईमेल से सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जो भी पोस्ट हम हमारी वेबसाइट पर डालें वो आपको ईमेल में मिल जाए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching.